हेलो गाइस, मैं हूं कुशाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल kushtalk. चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और हमारे वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए घंटी के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें।
हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल kushtalk में। आज की इस वीडियो बहुत ही खास होने वाली है दिसंबर 2022 सेशन वाले स्टूडेंट्स के लिए और जून सेशन 2022 वाले सेशन के लिए भी ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसा कि मैंने बोला था प्रीवियस वीडियो में और अपने टेलीग्राम चैनल पर भी कि आज मैं bbose ऑफिस जाने वाला हूँ फिर से दोबारा, तो आप लोगों के लिए मैं इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। जो भी मुझे इन्फॉर्मेशन मिला है वहाँ से सारा कुछ मैं इस वीडियो में बताऊँगा, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को बीच में स्किप मत कीजिएगा। उसके पहले गाइज, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी की बेल आइकन को जरूर दबा लें। और अगर आप लोग को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखना है और अभी तक आप लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं देखा है तो आप लोगों को मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में आना है। प्लेलिस्ट में आप लोग को क्वेश्चन पेपर bbose से प्लेलिस्ट मिलेगा, उस पर जाकर क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोग को सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। यहाँ पर 2019 से लेकर 2022 तक का सारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर यहाँ पे मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और क्वेश्चन का भी इसमें वीडियो अवेलेबल है, तो सारा आप लोग जाकर देख सकते हैं। इस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा और कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दूंगा और ऊपर आई बटन में भी पिन कर दूंगा। और इस क्वेश्चन का आप लोग को पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप लोग को चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन करना पड़ेगा। चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन करने के लिए आप लोग को मेरे चैनल पर जाना है, यहाँ पर ज्वाइन बटन का ऑप्शन होगा, यहाँ पर जाकर आप लोग को मेंबरशिप ज्वाइन कर लेना है और मुझे टेलीग्राम पर मैसेज करना है, टेक्स्ट करना है, वहाँ पर मैं आप लोग को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ अवेलेबल करा दूंगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि bbose का जो वेबसाइट है वो बहुत, मतलब मान लीजिए तो दो मंथ से नहीं खोल रहा है और bbose का कोई भी काम अभी नहीं चल पा रहा है। तो इसके लिए मैं आज दोबारा से bbose ऑफिस गया था एज प्रॉमिस, जो मैंने टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दिया था। और, और अगर आप लोग टेलीग्राम चैनल पर अभी तक ज्वाइन नहीं हुए हैं तो उसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल रखा हूँ, तो वहाँ से जाके आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आप मुझसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं और मेरे से बात भी कर सकते हैं। तो मैं आज bbose के ऑफिस गया था, तो वहाँ मुझे जो पता चला वो कुछ ऐसा कुछ पता चला कि आप लोग के लिए वो बुरी खबर है, वो मैं ब-, बताऊंगा आगे इस वीडियो में आप लोग को कि क्या कुछ मुझे पता चला है आज bbose में ऑफिस में जाकर कि कब तक एग्ज़ाम होने का चांस है और पेंडिंग वालों का कब क्लियर होगा, सारा कुछ मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ। तो आगे बढ़ते हैं। तो आप लोग को मैं सबसे पहले वेबसाइट दिखाता हूँ कि वेबसाइट अभी भी नहीं खुल रहा है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर वेबसाइट अभी भी नहीं खुल पा रहा है। और बात करूँ तो मैं bbose ऑफिस गया तो वहाँ तो पहले बहुत सारे अधिकारी जो हैं वो कुछ बोलना नहीं चाहते हैं इस मैटर पर, वो बात ही करना नहीं चाहते हैं, बताना तो दूर की बात है।
आप लोग भी गए होंगे तो आप लोग को भी ये प्रॉब्लम फेस करना होगा कि वहाँ बहुत टाइम लेते हैं बताने में और बताते भी नहीं है जल्दी। तो मैंने बाहर एक नोटिस पढ़ा, तो नोटिस कुछ इस प्रकार का है। पहले आप लोग नोटिस पढ़ लीजिए, उसके बाद मैं आप लोग को बताऊंगा। नोटिस कुछ ऐसा था कि देखिए, बिहार बोर्ड पटना में आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा ईओयू के द्वारा जांच के संबंध में ये यहाँ पर लिखा हुआ है। इसमें क्या लिखा हुआ है, निर्देशानुसार देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है बिहार पुलिस के द्वारा एफआईआर रजिस्टर की गई है। कितना तारीख को, तीन दिसंबर को। कौन सी कौन सी धारा लगाई गई है, चार सौ बीस, चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर, चार सौ बीस और एक सौ बीस। कार्रवाई के ऊपर कार्रवाई चल रही है, इतनी धारा के ऊपर कार्रवाई चल रही है। तो पुलिस अनुसंधान जारी है एवं डाटा सर्वर बंद है, जिस कारण से विद्यार्थियों को ना कोई अभिलेखक उपलब्ध कराई जा सकती है और ना किसी प्रकार का सत्यापन किया जा सकता है। वैसे जैसे ही बोर्ड कार्यालय का कार्य सुचारू रूप से संचालित होता है उसकी सूचना दे दी जाएगी। ठीक है, तो इसका क्या मतलब हुआ कि इतनी सारे धारा लगाई गई है पुलिस के द्वारा। तो ये धारा क्या कहती है, तो ये धारा ऐसा है कि जब कोई व्यक्ति द्वारा कोई भी ऐसा फर्जी डॉक्यूमेंट बनाया जाता है जो एक मूल्यवान संपत्ति या इच्छा शक्ति के लिए अधिकार प्रदान करता है या किसी भी व्यक्ति को किसी भी डॉक्यूमेंट को बनाने एवं स्थानांतरित करने के लिए अधिकार प्राप्त करता है, तो उसके लिए ये धारा लगाई जाती है। तो इसका जो है चेकिंग चल रहा है, आप लोगों को मैंने पहले ही बताया है तीन दिसंबर से ये चेकिंग चल रहा है, जो कि अभी दो महीना होने वाला है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि लिखा गया है कि जैसे ही ये सही ढंग से चलने लगेगा उसका सूचना मिल जाएगा, आप लोगों को नोटिस मिल जाएगा और जैसे ही वेबसाइट ओपन हुआ उसका नोटिस मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि मुझे वेबसाइट, मुझे वहाँ के अधिकारियों ने या फिर किसी टीचर ने क्या कुछ कहा। तो उसके वीडियो आगे वीडियो आगे बढ़ाने के पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आप लोगों को भी ऑनलाइन वर्क करके पैसा अर्न करना है, देखिए यहाँ पर ऑनलाइन वर्क करके पैसा अर्न करना है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि सब कुछ आजकल ऑनलाइन हो गया है, पढ़ाई, बैंकिंग का लेन देन, ऑनलाइन वर्किंग। तो आपको भी वर्क फ्रॉम होम करना है अगर, और दिन का एक दिन का दो से तीन हज़ार रुपये महीना पर डे कमाना है ऑनलाइन वर्क करके, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। कोई यहाँ पर एजुकेशन का ज़रूरत नहीं है, no education, work from home रहेगा। सिर्फ स्मार्टफोन से आप वर्क कर सकते हैं और महीने का कमा सकते हैं दो तीन घंटा वर्क करके। तो इसके लिए मुझे आप मैसेज कर सकते हैं टेलीग्राम पर या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। तो वहाँ के अधिकारियों से तो मेरी बात नहीं हो पाई और मैंने बात करने की कोशिश भी की तो वहाँ के अधिकारियों ने कुछ बोलने से मना कर दिया और इधर से उधर घुमाते रहते हैं वो लोग और बोलते हैं कि उधर जाओ, फिर बोलते हैं वो कि उधर जाओ। तो उन्होंने बताया कि अभी वेबसाइट ओपन होने का कोई चांस नहीं है। और एक टीचर मिले मुझे तो उन्होंने क्या कुछ बताया, तो एक टीचर मिले तो उन्होंने बताया कि उनको खुद आज दो मंथ के बाद इस bbose ऑफिस में एंट्री मिल रही है, यानी कि जब से जांच चल रही थी वहाँ पर टीचर को भी एंट्री का अनुमति नहीं था bbose ऑफिस में। वो आज खुद बोले कि दो मंथ के लगभग दो मंथ होने वाला है, उसके बाद मुझे यहाँ पर एंट्री मिल रही है। बहुत सारे ऐसे टीचर आए जो कि डेढ़ दो मंथ के बाद एंट्री कर रहे थे वहाँ पर, तो उन्होंने बताया कि उनके हिसाब से कि फर जनवरी में तो एग्ज़ाम अब होने से रहा, नहीं हो सकता है, और फरवरी में तो बहुत ही कम चांस है क्योंकि फरवरी में जो है वो बिहार बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है। जी हाँ इस बिहार बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है फरवरी में, जिसके कारण तो फरवरी में भी उन्होंने बताया कि मुश्किल है। अगर एग्ज़ाम हो भी सकता है तो उन्होंने बताया तो मार्च में पॉसिबल है, वो भी वो हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है कि मार्च में होगा ही होगा। उन्होंने बस एक अनुमान जताया कि मार्च में होने की संभावना है, और अगर मार्च में नहीं होता है किसी कारणवश तो ये एग्ज़ाम जून जुलाई सेशन के साथ ही होगा, यानी कि दिसंबर 2022 का एग्ज़ाम जून 2023 2023 वाले सेशन वाले स्टूडेंट के साथ ही होगा एग्ज़ाम, अगर मार्च में नहीं होता है तो उन्होंने ये बताया। तो ये था जानकारी। और पेंडिंग वालों को उन्होंने बताया और अंदर अधिकारियों ने बताया कि पेंडिंग वालों का जिनका जिनका क्लियर हो चुका है, जिनका आ चुका है मार्कशीट, वो जाकर ले सकते हैं bbose ऑफिस से। अगर उनके कोऑर्डिनेटर वहाँ से नहीं लेके गए हैं अगर बीबोट bbose ऑफिस से, तो वो जाकर ले सकते हैं। और जिनका जिनका नहीं हुआ है तो वेबसाइट क्लियर होने के बाद ही आएगा। और बहुत सारा डॉक्यूमेंट जो है वो लटका हुआ है, तो वो सब जब तक वेबसाइट ओपन नहीं हुआ तब तक कोई कार्य आगे नहीं बढ़ सकता है, कोई भी काम आगे नहीं बढ़ सकता है। वेबसाइट ओपन होने के बाद ही आप लोगों को पेंडिंग वाला भी क्लियर होगा, इसका डेट शीट भी आएगा, एडमिट कार्ड भी आएगा, सारा कुछ जो है वो वेबसाइट ठीक होने के बाद ही। और वेबसाइट कब ठीक होगा इसकी कोई जानकारी नहीं है। सीधा सीधा मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा लास्ट में कि bbose का वेबसाइट कब ठीक होगा इसका कोई जानकारी नहीं है। कोई अधिकारी इसके बारे में कुछ जानकारी नहीं दे रहे हैं। बोले हैं कि जब भी होगा तो आप लोग को नोटिस के द्वारा इन्फॉर्मेशन दे दिया जाएगा। इसका अभी कोई फिक्स डेट या फिर फिक्स मंथ नहीं है कि कब ठीक होगा। तो ये था जानकारी आज मेरे bbose ऑफिस जाने के संबंध में, ये मुझे जानकारी मिली। और ये धारा, ये सारी धारा लगाई गई है, आप लोगों को मैं फिर से दिखा देता हूँ। चार सौ बीस, चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर, चार सौ बीस और एक सौ बीस, इतनी सारी धाराएँ लगाई गई है पुलिस के द्वारा एफ आई आर दर्ज किया गया है, तो उसका चेकिंग चल रहा है। तो और भी अगर आप लोगों को कोई जानकारी चाहिए तो आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। और तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा गाइस, कमेंट कीजिएगा और अपने सारे फ्रेंड्स से शेयर कीजिएगा जो भी अभी bbose का एग्ज़ाम देने वाले हैं और वो परेशान हैं, तो उन लोगों से ये वीडियो शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।